उन्होंने शेयर किया है। इसमें जो न्यूज़ है गाइस वो ये है कि Bihar Board की ओर से सभी प्रचारियों को लिखा गया पत्र नामांकन की राशि स्कूल कॉलेजेसों को लौटाई जाएगी। तो Bihar Board की तरफ से ये न्यूज़ फ्लैश हो रहा था, जिसमें ये बताया जा रहा है कि जो अपना Bihar Board के परीक्षा समिति राज्य के इंटर स्कूलों और कॉलेज में सत्र 2020-22 में इंटर आवेदन के वक्त ली गई राशि वापस करेगी। इसके लिए स्कूल कॉलेज को पांच जानकारी बोर्ड को देनी होगी। Bihar Board की ओर से सभी प्राचार्य प्राचार्यों को इसी संबंध में पत्र लिखा गया है। बोर्ड ने कहा है कि स्कूल कॉलेज में नामांकित विद्यार्थियों से लिया गया आवेदन शुल्क दो सौ रुपये प्रति विद्यार्थी संस्थानों को वापस किया जाएगा। आवेदन आवेदन वक्त तीन तीन सौ रुपये विद्यार्थी से लिए गए थे। इसके लिए संस्थानों को बैंक के खाते विवरण O F S S portal पर अपलोड करना होगा तथा उसके बाद बोर्ड को ईमेल भी करना होगा। O O F S S portal पर 15 से 27 फरवरी तक देनी होगी जानकारी। Bihar Board ने कहा कहा है कि O F O F S S portal पर 15 फरवरी से 27 फरवरी तक संस्थानों को जानकारी देनी होगी। इसमें bank account number account number, bank का नाम, I S I F S C code तथा बैंक शाखा का नाम Bihar Board को उपलब्ध कराना होगा। ईमेल पर कॉन्फ्रेंस के रिपोर्ट भेजने अनिवार्य किया गया है। कन्फर्मेशन रिपोर्ट भेजना अनिवार्य किया गया है। सभी प्राचार्यों को कहा गया है कि बैंक को विवरण सावधानी से भरेंगे, अन्यथा राशि दूसरे बैंक अकाउंट में चली जाएगी। इसके जवाबदेही स्कूलों की होगी। सत्र 2020-22 में राज्य भर में 10 लाख से अधिक छात्रों ने नामांकन कराया है। सात बार Bihar Board ने भेजा पत्र। Bihar Board ने भेजा, अब तक बैंक डिटेल्स अपडेट नहीं है। इंटर नामांकन की राशि लेने में कोई स्कूल लेने में कई स्कूलों की लापरवाही भी सामने आई है। 2018-21 में स्नातक नामांकन, 2018-20 में इंटर नामांकन तथा 2019-21 में इंटर नामांकन की राशि के लिए अब तक बैंक अकाउंट डिटेल्स बोर्ड की उपलब्ध नहीं कराया कराए हैं। बोर्ड ने इस पर नाराजगी जताई है। इस बार सात बार नोटिस देने के बाद भी कई विद्यालयों ने जानकारी नहीं दी। कई संस्थानों ने पोर्टल पर अपलोड कर दिया है पर ईमेल नहीं भेजा है। इन्हीं सत्रह सत्ताईस फरवरी तक मौका दिया गया है। तो गाइज़ ये बहुत ही बेहतरीन न्यूज़ था और मैं आशा करता हूँ कि आप लोग जो भी जो जो मतलब दसवीं इंटर का जो फॉर्म भरा था उसमें जो भी चार्जेस लगे थे वो आपको रिटर्न बैक मिल जाएगा। तो गाइज़ अगर ऐसी जानकारी के लिए अगर हमारे चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दे और बेल आइकन को भी प्रेस कर दे ताकि सबसे पहले नोटिफिकेशन मिले आपको। तो गाइज़ फिर कभी मैं एक नई वीडियो के साथ न्यू न्यू इन्फॉर्मेशन के साथ हाजिर होता हूँ। तब तक के लिए बाय बाय।